नमस्कार। कोविड 19 के कारण हम सब यही सोच रहे थे कि Class 10th के बच्चों का क्या होना है, उनके सिलेबस कितने कम होने, या 10th का ही नहीं, 9th का, 11th का, 12th का, सारे बच्चों के साथ था। लेकिन सिंस 10th और 12th के बच्चे 2021 में cbse Board का पेपर देने जा रहे हैं, तो उनके केस में बहुत सारी एंग्जाइटी थी, बहुत सारे टेंशन थे हमारे लिए कि भाई सिलेबस क्या कम होना है। चलिए, 5 या 6 दिन पहले cbse Board ने अपने, अ, न्यू सिलेबस यानी कि रिवाइज सिलेबस रिलीज भी कर दिया। रिलीज कर देने के बाद एक सबसे बड़ा कंफ्यूजन बना हुआ है कि कुछ चैप्टर्स में अभी तक हम समझ नहीं पाए हैं कि वाकई में वहां से क्या हटना है, क्या हटा, और आने वाले पेपर में कहीं कंफ्यूजन तो नहीं क्रिएट हो जाएगा। तो चलिए, मैं हूं आपका अपना BK SINGH sir, और आज इसी टॉपिक के ऊपर आज एक मैं एक्सक्लूसिव मैंने वीडियो बनाया है। मैंने अभी तक यूट्यूब में बहुत सारे वीडियोस देख भी लिए हैं और बड़े सारे टीचर्स के भी अपने, अ, कमेंट्स देखे हैं, उनके कंटेंट्स देखे हैं, लेकिन मुझे अभी तक लग रहा था कि किसी का कंटेंट बिल्कुल अभी तक पूरा नहीं है। तो सबको स्टडी करके और आज मैंने एक डिटेल्ड एनालिसिस करने के बाद रिवाइज्ड और डिलीटेड पार्ट के ऊपर आज मैंने एक वीडियो बनाया। यह वीडियो करीब करीब 25 टू 30 मिनट्स का होगा, क्योंकि इस वीडियो में मैंने 2019 के का जो इंटायर जो सिलेबस था जो cbse Board का, उस सिलेबस से 2020 और 21 का सिलेबस यानी कि 2019 और 20 का सिलेबस और 2020 और 21 के सिलेबस को बिल्कुल कंपेयर करके हमने स्टडी किया है। I think आप यह वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा और इस वीडियो को देखने के बाद आपके जितने भी मन में आपके जो डाउट्स हैं, जितने भी क्वेरीज हैं, ठीक है, I will remove each and every query after watching this video. आइए स्टार्ट करते हैं। चलिए, अब जैसा कि स्क्रीन पे आप सबको दिख रहा होगा, सबसे पहले रियल नंबर दिख रहा होगा। रियल नंबर में 2019 और 20 के सिलेबस की अगर हम बात करें तो 19 और 20 का सिलेबस से आप सब अवेयर होंगे। cbse Board का आप लोगों ने क्वेश्चन पेपर भी देखा होगा, तो इंटायर उस समय कंप्लीट पार्ट था, उसके पहले भी था ये सारे के सारे पार्ट्स। तो अगर हम इस पार्ट से इस पार्ट को कंपेयर करें, यहाँ 2020 और 21 का सिलेबस है, अगर दोनों को कंपेयर करें तो देख लेंगे हम कि यूक्लिड डिवीजन लेमा हमारे पास 19-20 के सिलेबस में था, लेकिन यहां से यूक्लिड डिवीजन लेमा जो है वो गायब है। यूक्लिड डिवीजन लेमा बहुत ही एक मेजर टॉपिक था हमारे चैप्टर में और रियल नंबर में, और करीब करीब हर cbse Board के पेपर में और एक क्वेश्चन तो उससे फ्रिक्वेंटली पूछे जाते रहे। स्कूल के टीचर्स के लिए भी बड़ा एक हॉट सा टॉपिक हुआ करता था यूक्लिड डिवीजन लेमा, ठीक है, और इसके एप्लीकेशन के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस बनते थे। तो cbse Board के भी दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट था और हमारे स्कूल के पेपर के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट था। तो एज ए टीचर मैं इस टॉपिक के हटने से थोड़ा सा मैं दुखी हूं। मुझे लगता है कि यह टॉपिक नहीं हटना चाहिए, क्योंकि मैक्सिमम स्कूल में यह टॉपिक कवर हो चुका है, और जब हो चुका है तो उसको हटाने का क्या मकसद है, मुझे अभी तक यह बात नहीं समझ में आ पाई। एनीवे, चलिए, इसके हटने से हमारे NCERT बुक को अगर हम देखें तो हमारा पहला एक्सरसाइज कंप्लीटली डिलीट हो चुका है, इंक्लूडिंग उस एक्सरसाइज के जितने भी सॉल्ड एग्जाम्पल हैं।
तो यूक्लिड डिवीजन लेमा से अब स्टेटमेंट जो उसका है, ये सब चीजें अब हमें करने की जरूरत नहीं है, तो हम लोग मिस करेंगे। क्या मिस करेंगे? Given positive integers a and b, there exist a unique integer q and r satisfying a equals to b q plus r, where क्या r is greater than equals to 0 and lesser than b, है ना, मिस करेंगे ना। यह मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का भी बड़ा एक अच्छा क्वेश्चन बनता था यहाँ से, तो मैं तो पर्टिकुलरली इस टॉपिक को मिस करूँगा। तो यूक्लिड डिवीजन लेमा हट गया है। हटने के बाद बाकी सारे के सारे पार्ट वही हैं जो 2019 और 20 के सिलेबस से। तो मैं इस तरीके से कंपेयर करके आपको बताता चल रहा हूं क्या हटा है। तो इसके हटने से आपके एनसीईआरटी एक्सरसाइज का, एनसीईआरटी बुक का एक्सरसाइज 1.1 कंप्लीटली डिलीट हो चुका है। इससे कोई खास कोई आपको ज्यादा राहत नहीं मिलने वाला है, ठीक है, क्योंकि रिविजिटिंग इरेशनल नंबर है, मेजर क्वेश्चन वहीं से पूछा जाता है, और terminating non terminating decimal expansion से तो 2 से 3 नंबर का आप कर भी चुके होंगे, ठीक है। तो कर लेने के बाद फिर उसको हटाने का मकसद मुझे नहीं समझ में आता है। बेहतर cbse Board ये करती कि जो लास्ट के जो सिलेबस है, लास्ट के जो चैप्टर्स हैं, वहां से कुछ पार्ट अगर और भी हटा देती तो बच्चों को वाकई में इससे राहत मिलता। तो चलिए, तो एक्सरसाइज 1.1 आपका हट चुका है एनसीईआरटी बुक से, तो आप अगर इससे राहत समझे। लेकिन अगर मैं ऐसा जरूर कहूंगा कि वो बच्चे जो बेसिक लेवल का पेपर दे रहे हैं उनके लिए तो खैर कोई फायदा नहीं हुआ, क्योंकि जितने भी इसमें क्वेश्चन बनते थे वो मैक्सिमम क्वेश्चन स्टैंडर्ड लेवल के पेपर में आते थे। तो स्टैंडर्ड लेवल के पेपर के जब बच्चे जो दे रहे हैं उनके लिए कुछ ना कुछ तो राहत जरूर है, लेकिन हम मिस करेंगे। तो मैं थोड़ा इससे दुखी हूं इस टॉपिक के हटने से। तो मेरा रिव्यू आप लोगों ने देख लिया कि इससे मैं थोड़ा दुखी हूं। मुझे लगता है कि यहाँ पे ये पार्ट नहीं हटना चाहिए था, क्योंकि स्कूल के जितने भी टीचर्स हैं ये पार्ट कवर कर चुके थे। पहला चैप्टर यूजुअली सबके सब टीचर कवर कर चुके हैं, तो इस पार्ट का हटना थोड़ा सा मेरे लिए दुख की बात है। अब हम आते हैं पॉलिनोमियल। पॉलिनोमियल भी एक बहुत मेजर चैप्टर है <clears throat> और पॉलिनोमियल की अगर हम बात करें तो अगर पहले और दूसरे आप सिलेबस में 2019 और 20 का सिलेबस स्क्रीन पर आपको दिख रहा है और 20 और 21 का सिलेबस भी स्क्रीन पर दिख रहा है। देखिए दोनों के थिकनेस में थोड़ी ना कहीं ना कहीं कमी है, तो कमी तो ज्यादा लग रही है ना। यहाँ पे 3 लाइन दिख रहा है, यहाँ पे दो ही लाइन है, दो लाइन भी नहीं है ऑब्वियसली यहाँ पे, ठीक है। अब एक लाइन से ही थोड़ा सा ऊपर है, that means कि इस चैप्टर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे काफी सारा पार्ट हट चुका है। That means कि आप देखिए यहां पर यहां तक का पॉलिनोमियल्स था, ये पार्ट आपका हट गया, डिवीजन एल्गोरिथम बिल्कुल हट गया। इस डिवीजन एल्गोरिथम के हटने से जो कुछ मेजर क्वेश्चन जो आते थे आपके cbse Board के पेपर में, आप सबको याद होगा कि रूट टू और रूट, माइनस रूट टू अगर दो, आ, अगर आपके जीरोस दे रखे हैं तो रिमेनिंग जीरोस को फाइंड कीजिए। ये बड़ा एक मेजर सा क्वेश्चन हमारे पेपर के लिए बनता था और इसके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन हम लोग एक्स्ट्रा क्वेश्चंस बहुत प्रैक्टिस किया करते थे पॉलिनोमियल में, खास करके ये जो सेकंड टॉपिक की बात करें। फर्स्ट टॉपिक में अब ज्यादा हमारे पास स्कोप नहीं रह गया, क्योंकि वहां पर केवल और केवल क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल रह गया और उसके जीरोस और उसके कोएफिशिएंट के बीच में रिलेशन रह गया। तो यह क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट था। तो आने वाले टाइम में इससे क्वेश्चन बिल्कुल फ्रिक्वेंटली आपके पेपर में, स्कूल के पेपर्स में या cbse Board में पूछे जाएंगे। That means कि डिवीजन एल्गोरिथम का पार्ट हट चुका और डिवीजन एल्गोरिथम से करीब करीब हर साल आप देखेंगे, चाहे प्री बोर्ड हो चाहे cbse Board का पेपर हो, तो वहां से एक क्वेश्चन आता रहा। That means कि मुझे लगता है कि cbse Board जितने भी स्टार रेटेड क्वेश्चन हैं, जहां पे जिन क्वेश्चंस का ज्यादा डिमांड हुआ करता था cbse Board में, उन क्वेश्चंस को खास करके चैप्टर 1 में भी हटा दिया और चैप्टर 2 में भी हटा दिया है। तो यहां पे अगर हम देखें तो डिलीटेड जो पोर्शन है 2 पॉइंट, अ, एक्सरसाइज यहां पे याद रखिएगा 2.3, 2.4 के पार्ट करीब करीब इसमें हट चुके हैं। करीब करीब मैं बोलता हूं, that means कि थोड़ा मुझे कहीं ना कहीं डाउट भी होता है, क्योंकि एक्सरसाइज हटने से बहुत सारे एक्सरसाइज में पिछले वाले टॉपिक का भी कुछ ना कुछ रिलेशन रहा, रहता है। तो अब देखते हैं cbse Board अपने जब प्री बोर्ड का जब पेपर, प्री बोर्ड के बाद जब अपनी सैंपल पेपर रिलीज करेगी तो उससे ज्यादा चीजें बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। लेकिन अभी अगर अभी आप चाहते हैं तो प्रिकॉशन के तौर पे 2.3 और 2.4 को आप इग्नोर कर सकते हैं इन दोनों एक्सरसाइज को। तो अगर मेरे रिव्यू की बात करूं तो यहां भी मैं बिल्कुल नाराज हूं, यहां भी मैं दुखी हूं, क्योंकि यह चैप्टर हम लोग भी अपने बच्चों को करा चुके थे और मैक्सिमम टीचर्स ने यह टॉपिक कवर कर लिया था। तो टॉपिक कवर कर लेने के बाद उस टॉपिक को हटाने का कोई मकसद नहीं बनता है। तो यहां पर लॉस थोड़ा सा बेसिक लेवल के बच्चों का भी है और स्टैंडर्ड लेवल का भी बच्चों का है, क्योंकि यहां पर इस टॉपिक से जो टॉपिक हटा है वहां पे बेसिक लेवल के भी क्वेश्चंस काफी अच्छे बनते थे और स्टैंडर्ड लेवल का भी क्वेश्चन बनता था। दोस्तों मैं हूं आपका अपना BK SINGH sir, मेरा चैनल है maths padho। Maths padho channel पर एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। इस चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना बिल-, बिल्कुल नहीं भूलिएगा। यह चैनल एक्सक्लूसिव Class 10th के cbse Board के बच्चों के लिए है, तो आपको काफी सारी कंटेंट्स यहां से इस चैनल से आपको मिलने वाले हैं। अब आते हैं हम लोग चैप्टर थर्ड की बात करते हैं। चैप्टर थर्ड में भी बहुत एक, अ, मैंने कि हंसने की बात है, मुझे लगता है कि यहाँ पर स्माइल करने की बात है कि क्या उसको हटाने का मकसद है, मुझे समझ में नहीं आया। सिलेबस 2019-20 का अगर आप देखें और सिलेबस 2020 और 21 का देखें, सब चीज वही है जो यहां पर है, बस केवल एक पार्ट हटा दिया उन लोगों ने, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन मेथड। आप देखिएगा यहां पे क्रॉस मल्टीप्लीकेशन मेथड है और यहां पे क्रॉस मल्टीप्लीकेशन मेथड यहां से गायब है। तो एक बात बताइए टीचर्स, मेरे रिस्पेक्टेड टीचर्स, मेरे प्यारे बच्चे, इसे हटाने से क्या मिला हमें? कितने ऐसे क्वेश्चंस के ऊपर असर पड़ा है, बच्चों को कितनी राहत मिली है इस क्वेश्चन को हटाने से, इस टॉपिक को हटाने से? तो मुझे लगता है इसमें जीरो राहत है, क्योंकि cbse Board ने मोस्ट ऑफ द टाइम कभी भी अगर सॉल्व फॉर एक्स दिया भी है तो यह मेंशन करके नहीं दिया है कि यूजिंग क्रॉस मल्टीप्लीकेशन मेथड या यूजिंग सब्स्टिट्यूशन मेथड या यूजिंग एलिमिनेशन मेथड।
तो इसे हटने से कोई फायदा किसी को नहीं हुआ है, ठीक है। थोड़ा सा मेथड से एक्स और वाई निकालने का जो तरीका था वो थोड़ा सा डिफरेंट था, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड उसको मैं कह सकता हूं कि आपको टफ लगा होगा। तो चलिए हट गया, कोई बात नहीं, राहत की बात है आप सबके लिए, आप इसको राहत समझिए या नहीं समझिए, लेकिन मेरा यहां भी मानना है कि इससे बच्चों को कोई बेनिफिट खास कोई नहीं मिलना है। चलिए एनी how मैं यहां भी दुखी हूं, यहां भी नाराज हूं कि ऐसा नहीं होना चाहिए था, क्योंकि इन, इस चैप्टर को भी हम लोग बच्चों को पढ़ा चुके थे, इस सारे मेथड करा चुके थे, तो हटने से खास कोई राहत यहां पर नहीं मिलना है। तो अगर हम बात करें तो कोई एक या दो क्वेश्चन जो है, देखिए 3.5 का 1 एंड 3, इन क्वेश्चंस के ऊपर थोड़े से आपको राहत मिल जाएंगे। लेकिन मैं अगर आपको cbse Board का पिछले 20 साल का अगर मैं ट्रैक रिकॉर्ड बताऊं तो ऐसा कुछ राहत नहीं मिलना है। बड़े कम टाइम में ऐसा पूछा गया है कि solve for x and Y जो है वहां पे क्रॉस मल्टीप्लीकेशन मेथड से हमें सॉल्व करना है, तो सॉल्व तो आपको आना ही चाहिए। चलिए एक मेथड अगर आप सीख लेते हैं तो ज्यादा बेहतर होता। एनीवे अगर आप सीख चुके हैं तो ठीक है, स्कूल में नहीं हुआ है तो आप इसको राहत समझ सकते हैं। तो एक्सरसाइज 3.5 क्वेश्चन नंबर 1 और 3। अब आते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन। सबसे ज्यादा मुझे दुख इस चैप्टर से, क्योंकि जैसे हम cbse Board का पेपर चाहे 2020 का हो, 2019 का हो, 2018 का हो, तीनों साल का जैसे ही हम cbse Board का पेपर खोलते थे तो जो लास्ट सेक्शन है, जो 4 मार्कर जो सेक्शन होता था, वहां पे सबसे पहले हमें वर्ड प्रॉब्लम दिखा करता था और उस वर्ड प्रॉब्लम के साथ most of the time solve for x, यानी कि उसे हम रिड्यूस करके क्वाड्रेटिक में कन्वर्ट करके एक्स की वैल्यू निकालते थे। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जो वर्ड प्रॉब्लम था बड़ा ही हॉट क्वेश्चंस हमारे पेपर में हुआ करता था, हम लोग का भी बड़ा पसंदीदा था। अपने पेपर्स में क्वाड्रेटिक के वर्ड प्रॉब्लम को हम लोग सबसे पहले प्रायोरिटी पर रखते थे। लेकिन चलिए राहत मानिए इसको, वह आपका हट चुका है, यानी कि सिचुएशनल प्रॉब्लम आपके बिल्कुल ही हट चुके हैं। हटने से वर्ड प्रॉब्लम जितने भी हैं वो जा चुके हैं। लेकिन मुझे लगता है अभी कहीं ना कहीं इसमें थोड़ा डाउट है, लेकिन मैं अपने डाउट को इस समझ को ऐसा समझ करके उसको मैं बिल्कुल इग्नोर करता हूं, क्योंकि वर्ड प्रॉब्लम वाले हमारे दो चैप्टर हैं। cbse के इसके पीछे क्या मकसद होगा मुझे यह समझ में आ रहा है, क्योंकि वर्ड प्रॉब्लम हमारे पास लीनियर में भी है, वर्ड प्रॉब्लम हमारे पास क्वाड्रेटिक में है, and both are the part of the algebra, दोनों अलजेब्रा के पार्ट हैं, है ना। तो अब cbse क्या करेगी कि लीनियर इक्वेशन के वर्ड प्रॉब्लम को इंपॉर्टेंस देंगी। तो मेरे बच्चों या मेरे रिस्पेक्टेड टीचर्स, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अब हमें लीनियर इक्वेशन के वर्ड प्रॉब्लम्स को बिल्कुल टारगेट कर लेना है, क्योंकि अब वहां से ही क्वेश्चन आना है और क्वाड्रेटिक में उसी के इंटरनल चॉइस में, क्योंकि दोनों अलजेब्रा के पार्ट हैं, सॉल्व फॉर एक्स पूछा जा सकता है। ठीक है, तो चलिए इसके वर्ड प्रॉब्लम हट गए। ये आप सबके लिए एक राहत की बात है, क्योंकि मैक्सिमम बच्चों को अगर मैं देखूं तो वर्ड प्रॉब्लम में बड़ी मुश्किल आती थी, लेकिन आप उसको राहत मिला कहां भाई, यहां से हटा तो लीनियर में आ गया, तो लीनियर का तो पक्का आना है। पहले लीनियर को हम लोग बहुत इग्नोर करते थे। अलजेब्रा की अगर हम बात करें तो सबसे ज्यादा इग्नोर करने वाला जो चैप्टर था cbse ने जिस चैप्टर को सबसे ज्यादा इग्नोर किया है वह चैप्टर लीनियर इक्वेशन है। अभी की बात बता रहा हूं, लेकिन अगर आप 10 साल 12 साल पहले के ट्रैक रिकॉर्ड को अगर आप देखेंगे तो लीनियर का बड़ा मेजर वेटेज हुआ करता था। लेकिन 2-3 साल से उस लीनियर इक्वेशन से cbse Board ने बड़ा सौतेला बिहेवियर किया है। कभी एक नंबर कभी दो नंबर के ऐसे क्वेश्चंस दिए हैं cbse Board ने और क्वाड्रेटिक को बड़े इंपॉर्टेंस में रखा है। लेकिन अब क्वाड्रेटिक का वर्ड प्रॉब्लम हट जाने से लीनियर के वर्ड प्रॉब्लम की इंपॉर्टेंस मिलेगी। मेरे लिए कोई राहत की बात नहीं है, मैं थोड़ा दुखी हूं, लेकिन आप सबके लिए थोड़ी सी राहत की बात ऐसा हो सकता है कि अब दो चैप्टर के वर्ड प्रॉब्लम आपको नहीं करने पड़ेंगे। और सबसे बड़ी बात है कि मैक्सिमम बच्चों को दोनों चैप्टर का जब वो वर्ड प्रॉ-, वर्ड प्रॉब्लम करते थे तो बड़ा कंफ्यूजन होता था कि सर कैसे हम समझेंगे कि कौन सा वर्ड प्रॉब्लम क्वाड्रेटिक का है, कौन सा वर्ड प्रॉब्लम लीनियर का है। तब समझने में कहीं भी दिक्कत नहीं आएगी। अब जो आपके वर्ड प्रॉब्लम पेपर में जो दिए हुए रहेंगे वो एकदम से लीनियर के वर्ड प्रॉब्लम रहेंगे, तो टेंशन खत्म कीजिए और चेहरे पे स्माइल लाइए। आप देख रहे हैं मेरा चैनल maths padho। Maths padho चैनल पर एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। ऐसे बहुत सारे वीडियोस, Class 10th के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, NCERT exemplar, test series, online test, बहुत सारी चीजों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं। तो क्वाड्रेटिक में अगर हम बात करें तो एक्सरसाइज 4.3 क्वेश्चन और जितने भी वर्ड प्रॉब्लम है ये सारे के सारे हट चुके हैं। मैं यहां भी और चैप्टर की तरह दुखी हूं क्योंकि मैं इस चैप्टर को पढ़ा चुका था और आप विश्वास नहीं करेंगे बड़े सारे मैंने वर्ड प्रॉब्लम करा दिए थे। तो अब थोड़ी दुख होती है कि ये चैप्टर क्यों हट गया यार, ठीक है, लेकिन आप लोग के लिए राहत की बात है। अब आते हैं इसके बाद अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। चलिए मैं यहां पे थोड़ा सा खुश रहूंगा, ठीक है, बहुत दुखी हो गया मैं। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन अगर आपके स्कूल में नहीं हुआ है बड़ी अच्छी बात है, ठीक है, क्योंकि उसमें जितने भी एक जो ट्रबल शूटर जो क्वेश्चंस होते हैं ना वो क्वेश्चन सब हटा दिए गए हैं। That means कि इसमें बहुत सारा पार्ट कम कर दिया है। दोनों के सिलेबस की अगर हम बात देखें तो यहां पे देखिए थोड़ा सा लैंग्वेज यहां पे कम लग रहा है, तो इसमें applications in solving daily life problems जो दे रखे हैं, जो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में आप एनसीईआरटी बुक में जो वर्ड प्रॉब्लम वाले जो क्वेश्चंस करते थे ना, तो वैसे क्वेश्चन जो डेली लाइफ प्रॉब्लम पे था वो हटा दिया गया। हटाने से वाकई में राहत की बात है क्योंकि उन क्वेश्चंस का खास कोई पर्पस बनता नहीं था, ठीक है, लेकिन फिर भी हम लोग उसको करते थे। स्कूल के पेपर्स में तो नहीं आते थे, लेकिन cbse Board में आने का चांस हो जाता था, तो बच्चे बड़ा डरे रहते थे। तो अब चलिए वैसे क्वेश्चंस को भी हटा दिए गए हैं, तो यहां पे थोड़ी आपके लिए राहत की बात है। That means कि अब एपी में खास कुछ बचा नहीं, that means कि अब बड़े डायरेक्ट क्वेश्चंस अब आपके बनने वाले हैं, तो एपी में कोई अब कंफ्यूजन की बात नहीं है। तो अगर मैं बात बोलूं तो एक्सरसाइज 5.3 में क्वेश्चन नंबर 15 से 20, 5.4 में 3, 4, 5, इन क्वेश्चंस को आप हटा सकते हैं। तो इन क्वेश्चंस के लिए मैं 100% गारंटी तो नहीं लेता हूं, लेकिन यहां 98% मैं श्योर हूं कि ये पार्ट आपके हटने चाहिए। और मेरा इस वीडियो का मकसद यही था कि आपके दिमाग से कंफ्यूजन खत्म किया जाए कि हाँ भाई कंफ्यूजन अब नहीं होना चाहिए। तो यहां पे मैं हैप्पी, यहां पे मैं खुश हूं कि वो पार्ट हटना चाहिए था।
चलिए अब आते हैं ट्रायंगल। बड़ा टेंशन वाली बात थी भाई ट्रायंगल। सबसे ज्यादा बच्चों को जो डर हुआ करता था वो ट्रायंगल में हुआ करता था। तो बच्चों आप लोगों ने देखा भी होगा और टीचर्स से भी मेरी रिक्वेस्ट, आप लोगों ने भी देखा होगा कि पिछले अगर हम तीन साल का 2018, 19 और 20 की बात करें, 2018 के पहले सीसीई पैटर्न हुआ करता था जो सात साल तक रहा, उसके पहले CBSE Board था, और जब सीसीई पैटर्न में जो ट्रायंगल का जो चैप्टर था वो टर्म वन में वन में था। तो इस चैप्टर से बड़े बड़े टाइम हो गए, तीन साल को अगर हम हटा दें तो CBSE Board के क्वेश्चंस देखे हुए हैं बड़े कम समय में। इसीलिए किसी भी किताब में इनके जो CBSE Board के क्वेश्चंस मिलते हैं बहुत पुराने क्वेश्चंस हमें मिलते हैं, यानी कि जब बहुत पहले सीसीई के पहले जब CBSE Board जब हुआ करता था। तो चार थ्योरम शुरू से हमारे लिए बिल्कुल हॉट क्वेश्चंस की तरह रहे हैं। उसमें एक पहला बीपीटी रहा, बीपीटी का कन्वर्स कभी भी नहीं पूछा गया है। पाइथागोरस रहा है, पाइथागोरस का कन्वर्स रहा और एरिया थ्योरम रहा है। एरिया थ्योरम बोले तो जब दो ट्रायंगल सिमिलर होंगे तो दोनों ट्रायंगल का एरिया का रेशियो कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स के स्क्वायर के रेशियो के बराबर होगा। तो ये चार थ्योरम रहे हैं। हम लोग हर साल चैलेंज क्या करते थे, मेरा जब ट्रेंडिंग क्वेश्चंस का जब वीडियो लास्ट के टाइम में बोर्ड के पहले आता है, काफी वो बहुत हजारों हजार बच्चे वो देखते हैं, मेरे चैनल के ऊपर भी देखते हैं और दूसरे चैनल से भी सिंस मैं एसोसिएटेड हूं तो वहां के बच्चे भी देखते थे। तो मैं तो बड़ा चैलेंज के साथ कहता था कि भाई ये चार थ्योरम कर लो, इससे एक थ्योरम तो पक्का ना पक्का आपके पेपर में आना ही आना है। यहां से चार हो गया और सर्कल के दो थ्योरम थे, ठीक है, टोटल मिलाकर के छह में से एक तो चार नंबर का क्वेश्चन आपका पक्का है। लेकिन एक दो बार ऐसे भी हुए हैं कि दिल्ली के पेपर में तो थ्योरम आ गए हैं, लेकिन आउटसाइड दिल्ली के पेपर में वो थ्योरम नहीं आए हुए थे। तो चलिए अब सीबीएसई ने यहां पे क्या आपको राहत दिया है कि टोटल चार थ्योरम में से एक तो आपका पाइथागोरस का कन्वर्स हटा दिया है, पाइथागोरस का कन्वर्स हट गया और एक एरिया थ्योरम को रिमूव कर दिया है। That means कि अब चार में से केवल दो थ्योरम हमारे पास रह गए, एक तो बीपीटी रह गया और एक पाइथागोरस रह गया। तो समझिए तो आपके लिए राहत है, क्योंकि अब केवल दो थ्योरम करना है और दो में से एक थ्योरम पे दो यहां से हो गया और सर्कल के दो थ्योरम हो गए, तो चार थ्योरम में से अब आपके पहले छह में से एक आना था, अब चार में से एक आपके पेपर में आ जाएगा। तो यहां पे कुछ वले वले करने की बात है, थोड़ी सी खुशी की बात है कि थ्योरम कम हो गया। ज्योमेट्री में ज्यादा आप डरते हो तो एक थ्योरम जब कम हो गया एरिया थ्योरम, तो उसके साथ वाला जो एक्सरसाइज था वो भी टोटली खत्म हो गया। That means कि एक एक्सरसाइज से भी आपको राहत मिला और एक थ्योरम से भी राहत मिला। लेकिन यहां कंफ्यूजन क्या क्रिएट होता है कि भाई तुम पाइथागोरस को आपने सीबीएसई ने रख दिया, उसके जो कन्वर्स जो था उसका उसको हटा दिया, लेकिन बहुत सारे हमें ऐसे भी सवाल मिलेंगे जहां पर पाइथागोरस एज वेल एज हमें उसके कन्वर्स की भी जरूरत पड़ेगी। तो अब क्या करें, तो दो ही रास्ता बचता है। क्या दो रास्ता बचता है कि एक तो आप जब CBSE Board का पेपर करें तो वहां पे लिख दें कि भाई इशूड बाय CBSE Board, लेकिन CBSE Board तो आपके मार्क्स काटेगी, बिल्कुल काटेगी। तो मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि पाइथागोरस का जो कन्वर्स है वो जरूर आप उसको करें।
दो, ऑल्दो ठीक है इस, इसको अब cbse Board ने हटा दिया, डिलीट कर दिया है, लेकिन आपको एक करना चाहिए। तो यहां पर कंफ्यूजन है, इस पार्ट में कंफ्यूजन है। भाई आपने जब पाइथागोरस रख लिया तो उसके कन्वर्स को हटाने की क्या जरूरत थी आपको, क्योंकि बहुत सारे ऐसे सवाल है जहां पे दोनों की हमें जरूरत पड़ेगी। आप देखिएगा, ठीक है, एरिया हटा दिया, चलो ठीक है, तो एरिया के साथ जितने भी आपके एक्सरसाइज थे, एक एक्सरसाइज हुआ करता था वो बड़ा इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज था, 7 से 8 ही क्वेश्चंस उसमें थे, लेकिन एक क्वेश्चन हर साल पेपर में पूछा गया है किसी ना किसी फॉर्म में और डायरेक्ट पूछा गया है, तो बड़ा इंपॉर्टेंट सा एक्सरसाइज था। लेकिन चलिए अब दुख की बात है कि cbse Board ने उससे हटा दिया। अब शुरू के दो, दो थ्योरम तो रख लिए, बीपीटी चलो ठीक ओके, लेकिन पाइथागोरस के साथ उसके कन्वर्स को cbse Board को नहीं हटाना चाहिए था। तो मैं यहां पर cbse Board की क्रिटिसाइज करूंगा, बिल्कुल करूंगा और एकदम या, मतलब कि पूरे जोश के साथ करूंगा, क्योंकि बहुत सारे अगर ऐसे क्वेश्चंस आएंगे तो यहां पर cbse को भी ये जवाब देना पड़ेगा कि आप जब क्वेश्चंस जब अभी आप उसी तरीके से बनाइए जहां पर उसके कन्वर्स का पार्ट नहीं हो। चलिए अगर ऐसे बनाती है तो हम सबके लिए बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज यहां पे थोड़ी सी उलझने की बात है, थोड़ा सा यहां पर कंफ्यूजन की बात है। तो चलिए अब आपके सारे पार्ट लिखे, 19 और 20 और 21 का भी सिलेबस लिख दिया हमने, यहां पर दोनों में ये दो पार्ट का डिफरेंस है। तो थ्योरम आपके हट गया, थ्योरम 6.9 हट गया, थ्योरम 6.4 हट गया और एक्सरसाइज 6.4 हट गया, बाकी के सारे के सारे पार्ट एज यूजुअल हैं। तो रिव्यू करें तो यहां पे मैं थोड़ा सा कंफ्यूज्ड हूं यहां पर इस केस में, ठीक है, कंफ्यूज्ड हूं। बाकी बच्चों के लिए राहत है, एक एक्सरसाइज और एक थ्योरम भी हट गया, दो थ्योरम हट गए, एक एक्सरसाइज हट गया। That means कि अब आपके पास केवल और ट्रायंगल के आने वाले पेपर में दो थ्योरम बचे और सर्कल के दो थ्योरम बचे, यानी कि 4 में से एक थ्योरम तो पक्का पक्का ही पूछा जाता है आपके cbse Board के पेपर में। अब बात करते हैं कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री मुझे लगता है कि ठीक काम किया cbse Board ने, क्योंकि यहां पर एक पार्ट को डिलीट किया है और वह पार्ट लास्ट वाला पार्ट है कि एरिया ऑफ ट्रायंगल, ठीक है, और उसके साथ जो एसोसिएटेड जो एक्सरसाइज है उसको डिलीट किया है। तो मैं यहां पे हैप्पी हूं बच्चों के लिए, और मैक्सिमम स्कूल में अभी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री नहीं हुआ होगा, तो यानी कि बच्चों को पढ़ने की इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो यहां तो एक राहत है आप सबके लिए, बाकी सारी के सारी चीजें हैं, ठीक है। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री है तो 7.3 का हट गया। अब बहुत बार लोग कहते हैं कि 7.4, 7.4 के कुछ क्वेश्चंस हटे हैं जो एरिया थ्योरम पे रिलेटेड है, लेकिन सारे के सारे क्वेश्चंस वहां के नहीं हटे हैं, एक बात ध्यान रखिएगा बिल्कुल। तो एरिया थ्योरम से जो रिलेटेड क्वेश्चन से हट गया इमीडिएटली, ठीक उसके बाद जो एक्सरसाइज हो तो कंप्लीटली हट गया, लेकिन ऑप्शनल के सारे क्वेश्चन नहीं, ऑप्शनल में कुछ क्वेश्चंस आपको करने की जरूरत पड़ेगी, तो यहां पे ठीक है, that is okay, क्योंकि एक पार्ट को हटा दिया बीच से, एक टॉपिक में भाई एक, एक टॉपिक का एक छोटा सा टॉपिक जो सब टॉपिक है उसको हटाने का मकसद मुझे समझ में नहीं आया, जैसे क्रॉस मल्टीप्लीकेशन समझ में नहीं आया मुझे कि क्यों हटा दिया भाई क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, यहां पर एक पार्ट हटाया, दिस इज गुड साइन, और यहां पे बच्चों को राहत मिलेगी। अब आते हैं ट्रिग्नोमेट्री।
ट्रिग्नोमेट्री की बात करें तो बड़ा यहां पर कंफ्यूजन क्रिएट, यहां पे तो कंफ्यूजन है बिल्कुल। जैसे मुझे यहां पर कंफ्यूजन था ट्रायंगल में, तो ट्रिग्नोमेट्री में भी मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन है। बाकी सारे के सारे पार्ट यहां पर हैं, ठीक है, सब पार्ट यहां पर है। आइडेंटिटी में देख लो, इंट्रोडक्शन, ये सारी की सारी चीजें हैं यहां पर। एक पार्ट केवल इन लोगों ने हटा दिया है कॉम्प्लीमेंट्री एंगल वाला, लेकिन वहां पे दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। एक तो भाई complementary angle associated to identity, that is entirely different thing. Sine square 63 degree and plus cos square 27 degree, ये आइडेंटिटी का क्वेश्चन हो गया। लेकिन sine 58 degree upon cos 32 degree, ये आइडेंटिटी से इसका कोई रिलेशन नहीं लेना, कोई रिलेशन नहीं है। तो जैसे यहां पर आइडेंटिटीज में दे रखा था, चेक कीजिए यहां पर 2019-20 का सिलेबस है, और यहां पे देखिए आइडेंटिटी में यहां पर ए पार्ट यहां पर था और ए पार्ट यहां पर मिसिंग है। तो आइडेंटिटी वाला कॉम्प्लीमेंट्री है या नॉर्मल कॉम्प्लीमेंट्री जिसके ऊपर एक्सरसाइज है हमारा, यहां पर कंफ्यूजन बनता है। तो मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा केवल आइडेंटिटी वाले पार्ट को आप इग्नोर कीजिए, लेकिन जो ऐसे जो एक एक्सरसाइज का जो क्वेश्चन है जो ठीक कॉम्प्लीमेंट्री एंगल के बाद वो आइडेंटिटी से रिलेटेड नहीं है। जैसे साइन 23, साइन 23 माइनस कॉस अगर हम ले लें, ठीक है, जैसे मैं आपको कहता हूं कि साइन 23 डिग्री माइनस कॉस 67 डिग्री, ठीक है, दोनों जब कॉम्प्लीमेंट्री है 60 20 80 और ए 90, तो इसका आइडेंटिटी से क्या लेना देना है भाई? इसका आंसर जीरो के बराबर होगा, तो इसको आइडेंटिटी से इसका कुछ लेना देना नहीं है हमें। तो हमें ध्यान देना पड़ेगा कि आइडेंटिटी वाले पार्ट से हटाया कॉम्प्लीमेंट्री को। देखिए आप यहां पे, यहां पे आइडेंटिटी और यहां से पार्ट हट गया, यहां से पार्ट हट गया, तो यहां पर ध्यान देने वाली बात है। तो मैं तो ये कहूंगा कि जो लास्ट में आइडेंटिटी का जो एक्सरसाइज है आपका, उसमें शुरू के जो दो क्वेश्चन बनते हैं जो आइडेंटिटी से रिलेटेड है, केवल उसी को आप इग्नोर कीजिए, बाकी आप यहां पर कीजिए। अब यहां पर एक कंफ्यूजन और भी क्रिएट होता है, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज ऑफ, ठीक है, trigonometric ratios of an acute angles. यहां पे देखिए 0 डिग्री और 90 डिग्री का केस है, और यहां पे अगर हम इसे देखते हैं तो 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री, यानी कि ए पार्ट हट गया। इस पार्ट को हटने से कोई ऐसा आपको राहत मिलने वाली बात नहीं है, कुछ नहीं है इस पार्ट से, हम कहीं भी इस पार्ट से नो बेनिफिट, कुछ भी आपको बेनिफिट इससे नहीं मिलना, ठीक है। देखिए 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री बहुत पहले ज्योमेट्रिकली प्रूव करने के लिए भी पेपर में पूछा जाता था, ठीक है, लेकिन अब वो नहीं आता है प्रूव करने वाला पार्ट कि साइन 30 डिग्री को ज्योमेट्रिकली फाइंड कीजिए, कॉस 60 डिग्री को ज्योमेट्रिकली फाइंड कीजिए। तो 0 और 90 डिग्री से क्या आपको बेनिफिट हो गया? इसका 0 डिग्री 90 डिग्री का तो कभी पहले भी प्रूफ नहीं आया हुआ है, ठीक है, तो इससे कोई खास कोई आपको बेनिफिट नहीं होता। तो इस पार्ट को तो बिल्कुल आप कंप्लीटली इग्नोर कीजिए यार, ठीक है, इसको छोड़िए, इग्नोर कीजिए। और यहां पर मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि जो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल का जहां पर यूज हम आइडेंटिटी में करते हैं, केवल उस पार्ट को इग्नोर कीजिएगा, बाकी कॉम्प्लीमेंट्री एंगल वाले एक्सरसाइज को कीजिएगा। भाई अगर आप थोड़ा कर भी लेंगे तो क्या नुकसान है आपको, क्या नुकसान उससे, क्या लॉस होना आपका? वो तो सबसे ट्रिग्नोमेट्री में आसान पार्ट वही है, मेरी अगर आप बात माने तो, ठीक है। तो आप मेरे ख्याल से उसको करना चाहिए। आइडेंटिटी वाले पार्ट से कॉम्प्लीमेंट्री का सेगमेंट हटा है तो आइडेंटिटी वाले क्वेश्चन जैसे sine, sine square theta plus cos square theta equals to one, tan square theta plus one equals to sec square theta, cot square theta plus one equals to cosec square theta. ये आइडेंटिटी में हम तीन पार्ट को हम बेसिकली इसको इंक्लूड करते हैं, इन तीनों पार्ट को, ठीक है। तो साइन स्क्वायर थीटा, अब आइडेंटिटी में कॉम्प्लीमेंट्री एंगल का आइडेंटिटी वही हो गया कि sine square 36 degree and plus cos square अब 54 डिग्री, तो ये आइडेंटिटी का पार्ट हो गया, ठीक है, क्योंकि दोनों मिलकर कॉम्प्लीमेंट्री बन रहे हैं और sine square theta plus cos square theta का हम वहां पर यूज कर रहे हैं। तो इस केस में थोड़ा सा कंफ्यूजन है और अभी भी है, तो मेरा एक सलाह अगर आप मानेंगे तो यहां से कंफ्यूजन को हम बिल्कुल हटा सकते हैं। 8.4 का क्वेश्चन नंबर थर्ड आप, अ, एक हटा दीजिए और 8.3 जो है वो बिल्कुल अभी भी डाउटफुल है, लेकिन मैं कहूंगा कि आपको इसे करना चाहिए, ये मेरा अपना मानना है। तो यहां पे मैं थोड़ा सा कंफ्यूज्ड हूं, राइट। एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री में कोई डिलीशन नहीं है, that means कि पूरे के पूरे पार्ट करने पड़ेंगे, तो इसके लिए तो खैर कहीं पे कोई क्वेश्चन बनता ही नहीं है, ठीक है। तो यहां पे मैं बहुत हैप्पी, क्योंकि कुछ ना कुछ टफ पार्ट तो होना ही चाहिए, जहां पर बच्चों को हम एक्चुअली उसको हम, अ, जांच पाए, समझ पाए कि सही में 100 नंबर लाने वाले बच्चे के अंदर कोई ना कोई गट्स है, उसने कुछ काम किया है। नहीं तो इतना कुछ अगर आप हटा देंगे तब तो फिर बच्चों के लिए बहुत कुछ आसान रह जाएगा। सर्कल्स की अगर हम बात करें तो सर्कल्स में भी कोई डिलीटेड पार्ट नहीं है, that means कि यहां से कुछ नहीं हटा है। तो मैं यहां पर वेरी हैप्पी, दो थ्योरम इसके हो गए, ट्रायंगल का दो थ्योरम हट चुका है, अब आपके पास चार थ्योरम बनते हैं। अब आते हैं हम लोग कंस्ट्रक्शन में। कंस्ट्रक्शन में भी देखिए मैं खुश हूं, लेकिन कंस्ट्रक्शन में जो अब सिमिलैरिटी पे जो कंस्ट्रक्शन था ट्रायंगल का, उसको cbse Board ने हटा दिया, लेकिन पिछले हर साल क्वेश्चन उसी से पूछे भी गए, तो बार-बार जो पूछे गए हैं वही हट गए हैं, ठीक है। लेकिन चलिए कोई बात नहीं, एक सेगमेंट को हटाया है तो I am happy, ठीक है, तो मैं खुश हूं, ऐसी कोई बात नहीं है कि एक सेगमेंट को हटा दिया तो I am happy कि एक पार्ट हट गया। तो अब बहुत आसान आपके लिए हो गया, केवल टेंजेंट के ऊपर आपको कंस्ट्रक्शन करना है। तो गिन चुन करके अगर 4 या 5 कंस्ट्रक्शन कर लेते हैं तो आपका 4 नंबर, नहीं तो सेक्शन सी 3 नंबर कोई भी नहीं ले जाता। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। तो I am happy और आपको भी खुश होना चाहिए। अब हम बात करते हैं एरिया रिलेटेड टू सर्कल का। यहां पे बड़ी मुझे हंसी आती है भाई कि यहां पर 120 डिग्री का देखिए 60 डिग्री, 90 डिग्री, 120 डिग्री और यहां से 120 डिग्री का आएगा। तो भाई 120 डिग्री वाले क्वेश्चंस बनते कितने थे यार, एक 120 डिग्री हटा दिया तो इसको हटाने से बच्चों को क्या बेनिफिट मिलना है भाई।
एक दो क्वेश्चन तो उनको सीखना था तो रहने देते ना, क्या इनसे उन बच्चों को बेनिफिट मिल गया? कुछ नहीं मिला इससे बच्चों को बेनिफिट। एक सेगमेंट हटा रहे हो, एक पार्ट को आप रिमूव कर रहे हो, तो दैट इज गुड साइन। चलो भाई कोविड नाइनटीन में बच्चों ने बड़े सफर किए हैं, टीचर्स ने भी सफर किए, हम सबने किया है, तो एक सेगमेंट हट जाना हमारे लिए राहत की बात है, लेकिन एक टॉपिक के अंदर एक सब टॉपिक को हटा देना मेरे ख्याल से कोई राहत वहां पर नहीं है। तो 120 डिग्री वाला हट गया यार, चलो ठीक है कोई दिक्कत नहीं। तो 120 डिग्री वाला एक आपका सॉल्व एग्जाम्पल में एक क्वेश्चन है और अनसॉल्व में दो क्वेश्चन है उसके, ठीक है ना। तो दो और तीन क्वेश्चन आप हटा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। एग्जाम्पल थ्री हट गया पेज नंबर 228 पे, क्वेश्चन नंबर सात और क्वेश्चन नंबर थर्टीन हट गया, चलिए रहने दीजिए, सो कोई दिक्कत नहीं है। तो यहां पर मुझे आ, मतलब कि थोड़ा हंसी आ रही है, ठीक है, तो मुझे स्माइल आ रही है, ठीक है, I am smiling here, ठीक है, because of the action taken by CBSE board. इसको हटाने की क्या जरूरत थी भाई, सारी चीज तो आप साठ डिग्री नब्बे डिग्री सब हटा देते तो एक समझ में आता, ठीक है। आप केवल 120 डिग्री हटा दिया तो बच्चों को इससे क्या हो गया, 120 डिग्री हटा दिए तो बच्चे वहां भी क्या करते थे भाई, वहां पे तो क्या दोनों ट्रायंगल को कन्ग्रुएंट करके और 120 को 60 60 में कन्वर्ट करके करते थे, तो वो तो पार्ट है ही अभी ना, तो उससे कोई खास कोई बेनिफिट नहीं मिला। हाँ, सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम में आई एम हैप्पी, क्योंकि यहाँ पे फ्रस्टम ऑफ कोन था, यहाँ पे फ्रस्टम ऑफ कोन हट गया है, तो दिस इज गुड साइन कि यहाँ पे फ्रस्टम। लेकिन फ्रस्टम ऑफ कोन का वन बाई सिक्सटीन वाले क्वेश्चन को मैं बहुत मिस करूंगा, ठीक है, क्योंकि बड़ा अच्छा और एक स्टैंडर्ड क्वेश्चन हुआ करता था। तो फ्रस्टम से one by twenty seven, eight by nine वाले कुछ बड़े स्टैंडर्ड सरफेस एरिया वॉल्यूम के क्वेश्चन फ्रस्टम से बनते थे, अब उसको हम लोग मिस करेंगे, ठीक है। तो मेरे अकॉर्डिंगली अब इस देखिए थर्टीन पॉइंट फोर का पार्ट तो पूरा का पूरा एक्सरसाइज आपका फ्रस्टम बेस्ड था, वो हट चुका है। मैं थोड़ा सा यहाँ पे सौरव यानी कि थोड़ी सी दुखी हूं क्योंकि मेरे अच्छे स्टैंडर्ड क्वेश्चन इस चैप्टर से हट गए, ठीक है। तो यहां पे 13.4 आपका हट गया। अब आते हैं स्टैटिस्टिक्स की बात करते हैं। स्टैटिस्टिक्स में भी ठीक है, चलो इन्होंने क्या किया है कि जो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कर्व जिसको आप ओजाइव बढ़ते हो लेस देन और मोर देन, वहां पे बच्चों को पूरे साल कंफ्यूजन हुआ करता था कि सर लेस देन तो हम ड्रॉ कर लेते हैं, मोर देन के लिए क्या कॉन्सेप्ट है, क्या टेक्निक है, ठीक है। हालांकि बहुत आसान है, उसका टेक्निक भी है। तो उस पार्ट को देखिए, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कर्व था 2019-20 में और यहां से हट गया है, और एक स्टेप डेविएशन मेथड हट गया। तो भाई ये स्टेप डेविएशन मेथड हटने से क्या हो गया, क्या हो गया बताइए ना। एज्यूम्ड मीन मेथड भी हटा देते, केवल डायरेक्ट मेथड रखते आप। तो एक मेथड हटाने से, और ऐसा बहुत कम क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जहां पर लिखा रहता है कि by using a step deviation method, तो इस बात को भी आप मान करके चलिए। तो इसके हटाने से पता नहीं क्या फायदा हुआ, लेकिन चलिए हट गया है। लेकिन एक फ्रस्टम वाला जो एक्सरसाइज है वो आपका कंप्लीटली हट गया है, तो एक राहत की बात है कि फ्रस्टम और उससे रिलेटेड क्वेश्चंस नहीं करने पड़ेंगे, यानी कि आप थोड़े से कैलकुलेशन आपके लिए आसान हो गया है। फ्रस्टम के कैलकुलेशन टेक्निकली थोड़े डिफिकल्ट हुआ करते थे।
तो एक्सरसाइज 14.4 हट गया है और वैसे क्वेश्चन जहां पर स्टेप डेविएशन मेथड लिखा हुआ रहे तो अब कहीं लिखा हुआ नहीं रहेगा, और पहले भी कभी नहीं ऐसा स्पेसिफिक नहीं आता था। स्कूल के पेपर को अगर हम छोड़ दें तो बोर्ड के पेपर में ऐसा कभी नहीं आया कि स्टेप डेविएशन। हाँ, ऐसा जरूर आया है कि जब क्लास इंटरवल बड़े हों तो उस केस में आप किस मेथड को यूज करेंगे, तो हम लोग स्टेप डेविएशन मेथड यूज करते थे, लेकिन अब हम लोग एज्यूम्ड मीन मेथड यूज करेंगे। चलिए, ये रहा आपका अब लास्ट चैप्टर जो हमारा बनता है, this is 15 chapter, this is called probability. Probability में खुशी की बात है कि कुछ भी नहीं हटा है, सब कुछ है, तो आई एम हैप्पी हियर। दोस्तों, मैं हूं आपका BK SINGH sir और आप देख रहे हैं maths padho channel. Maths padho channel में आपका सबका बहुत स्वागत है। अगर आप Class 10th में हैं तो ऑनलाइन टेस्ट देना चाहते हैं, फ्री के ऑनलाइन टेस्ट देना चाहते हैं, study material लेना चाहते हैं, एग्जाम्पलर का सॉल्यूशन करना चाहते हैं, NCERT का सॉल्यूशन करना चाहते हैं, ढेर सारी चीजें, तो हम हमारे चैनल maths padho channel को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और हेल्पलाइन नंबर है नाइन सेवन वन सेवन चार सौ बत्तीस चार सौ बत्तीस पे कॉल भी कीजिए। आप व्हाट्सएप कर सकते हैं इस नंबर पे अगर 10th से रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी है और आप चाहते हैं आने वाला पेपर में कि आप 100 मार्क्स स्कोर करें, तो आप हमारे साथ बने रहिए। यह था कंप्लीट सिलेबस का रिव्यू। मुझे पूरा विश्वास है आप सबको अच्छा लगा होगा। आप प्लीज अगर अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को जरूर लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और औरों के साथ शेयर भी कीजिए। अगर कोई भी टीचर्स मेरे इस वीडियो को देख रहे होंगे तो सबको दिल से मैं नमस्कार करता हूं। प्लीज आप भी अपने फ्रेंड्स को और अपने दूसरे टीचर्स को इस वीडियो को शेयर कीजिए। आई थिंक इससे आपको बेनिफिट मिलना है, क्योंकि मैंने औरों से डिफरेंट क्या बनाया है कि 2019 और 20 और 20 और 21 के कंप्लीट सिलेबस को मैंने बिल्कुल कंपेयर करके अपने रिव्यू दिए हैं और इस रिव्यू से आप सबको बहुत बेनिफिट मिलना है। थैंक यू सो मच और एक बार फिर से आप सबको मेरा BK SINGH sir का नमस्कार।